तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। ये एक प्रॉब्लम है और इसको मैं सॉल्व करता हूँ। कहता है कि half life of a radioactive substance, एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है जिसकी हाफ लाइफ यहाँ पे थर्टी मिनट्स दिया हुआ है। तो चलो मान लेते हैं कि ये एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है जिसका हाफ लाइफ में कैपिटल टी से डिनोट कर देता हूँ और ये है थर्टी सेकेंड, ठीक ना। हाफ लाइफ थर्टी सेकेंड है। पूरा सवाल पढ़ो इसको अच्छे से। ये कहता है time taken between the forty percent decay and eighty five percent decay. तो जब ये डीके हो रहा है तो मान लो डीके हुआ टी is equal to zero पर इसकी अमाउंट जो है नंबर ऑफ न्यूक्लियाई जो है एन नॉट था, तो टी टाइम बाद जब डीके हुआ, टी टाइम बाद, तो जब फोर्टी परसेंट डीके हो चुका होगा तो कुछ इसमें एन डैश बचा होगा, टाइम टी वन लगा होगा। फिर जब एन डैश बचा था, एन वन मान लेते हैं इसको, फिर डीके स्टार्ट हुआ और जब 85 परसेंट डीके हो चुका तो उस समय आ, जो है आ, कुछ बचा होगा, उसको मैं एन टू मान लेता हूँ। तो ये कहता है जब डीके स्टार्ट हुआ तो 40 परसेंट डीके हुआ तो टाइम टी वन लगा और फिर डीके हो ही रहा है तो 85 परसेंट टाइम लगा तो टाइम टी टू हुआ जब 85। तो ये कह रहा है T two minus T one की वैल्यू निकालो, मतलब ये डिफरेंस निकालो, इनके बीच का टाइम निकालो। क्वेश्चन समझ में आ गया। तो सबसे पहले अगर तुम देखोगे यहाँ पर इस क्वेश्चन को करने से पहले, तो सबसे पहले जो अपना फार्मूला लगाया जाता है वो रिमेनिंग के लिए लगाया जाता है, n is equal to N naught या जो भी फार्मूला है तो रिमेनिंग के लिए लगाते हैं। तो रिमेनिंग न्यूक्लियाई जो है डी के कितना रिमेनिंग, मान लो पहले केस में एन वन है तो एन नॉट तो पहले था और माइनस डी के कितना हो गया forty percent of N naught, ठीक है ना। तो forty percent of N naught का डी के हो गया, तो यहाँ से N naught minus zero point यहाँ से zero point four N naught, ठीक है। तो यहाँ से आ गया zero point six N naught, ठीक है, बचा हुआ है, ठीक है ना। कितना टाइम लगा है डी के होने में फोर्टी परसेंट, मतलब एन वन बचने में जो टाइम लगा है वो टी वन है। अगेन दूसरे केस में देखोगे तो 85 परसेंट डी के हो गया, मतलब मान लो जो रिमेनिंग है वो एन टू है, तो N naught minus eighty five percent of N naught, ठीक ना, क्योंकि एन टू बचा है, तो ये एन नॉट और minus point eight five N naught, तो जब इसको घटाओगे तो आ जाएगा point one five N naught, ठीक है। तो अगर मैं रिमेनिंग की रेशियो ले लूँगे यहाँ से, रिमेनिंग रिमेनिंग का मैं रेशियो ले लूँ प्यारे बच्चों, तो देखो मैं थोड़ा सा पेन बदल लेता हूँ तो मैं अच्छा सा फील आ जाएगा।
ठीक है, ज़्यादा फील आ जाएगा, पिंक ले लेता हूँ। तो ये N one upon N two, तो N one upon N two की जो वैल्यू है जो बचा हुआ था zero point six N naught और यहाँ से zero point one five N naught, ठीक है। तो 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 60 अपान फिफ्टीन आ जाएगा, एन नॉट खत्म हो जाएगा तो यह आ जाएगा 4, ठीक है। तो ये N one upon N two की जो रेशियो है ये बचे हुए की रेशियो है, और रिमेनिंग के लिए हमें हमारे पास फार्मूला पहले से है रिमेनिंग के लिए N is equal to N dash is equal to remaining N naught one by two is equal to small T लगने वाला टाइम और टाइम पीरियड। यही फार्मूले को हम दो बार लगा देंगे प्यारे बच्चों। तो चलो इसको मैं दो बार लगा देता हूँ। तो फर्स्ट टाइम लगाता हूँ N one is equal to N naught और यह जाएगा वन बाई टू यहाँ से, और टाइम टी वन और हाफ लाइफ कैपिटल टी जो कि दिया था, और एन टू यहाँ से जो बचा हुआ एन नॉट और यह जाएगा वन बाई टू और यहाँ से टी टू और ये कैपिटल टी। तो अब एक काम करना है, कुछ नहीं, डिवाइड कर देना है इसमें से फर्स्ट से सेकंड। तो N one upon N two की जो वैल्यू आ जाएगी, एन नॉट यहाँ से ख़त्म हो जाएगा और यहाँ से वन बाई टू की power T one by T आ जाएगा और माइनस ये जब डिवाइड करोगे इससे तो ये ऊपर चला जाएगा, टी टू अपान टी बच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से वन बाई टू और ये आ जाएगा T one minus T two upon capital T, और N one upon N two की वैल्यू यहाँ फोर था, ठीक है, N one upon N two की वैल्यू यहाँ फोर था। तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर टू और यहाँ से टू की पावर माइनस ले लोगे यहाँ से minus T one minus T two upon time period T. इन दोनों से कंपेयर कर दोगे तो टू की वैल्यू पावर कंपेयर कर दोगे टू की वैल्यू आ जाएगी T two minus T one upon T. तो डेल्टा टी जो हमें डिफरेंस चाहिए था T two minus T one, उसकी वैल्यू आ जाएगी टू टाइम्स टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड कितना था यहाँ देखो, तो टाइम टाइम पीरियड बोल रहा हूँ, हाफ लाइफ क्या बोल रहा हूँ यार मैं, कुछ भी, हाफ लाइफ जो है टू हाफ लाइफ जो है थर्टी, तो यहाँ से सिक्सटी, ऐसे जो मैं याद आ जा रहा था। तो यहाँ से तुम देखोगे सिक्सटी सेकेंड जो है उसका जो डिफरेंस होगा दोनों के टाइम पीरियड में। आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा, ठीक है। थैंक यू, अपना बहुत ख्याल रखो।